गरांग सर फंडमेंटली किसी में बाई आइडिया बन रहा है कि दोनों स्टॉक गजब के हैं इंडस्टावर पर कवरेज है वरून बेवरेज पर कवरेज थी लक्षान काने के बाद कवरेज निकाल दिये तो इंडस्टावर नतीजे आज इसलिए जादा आगे बढ़ती हु मिलता हुआ यह पसंद आ रहा है खैर दोनों के नतीजे और दोनों के कुछ इंट्रेस्टिंग आउटकम्स यी बोर्ड मीं डिवेटेड है आने देते हैं फिर चर्चा करेंगे अब आस्ता के पास चला जाए और आस्ता से रिक्वेस्ट करी थी क्योंकि आज एक आई पयो आई खुलने जा रहा आई पयो सब्सक्राइब करना है नहीं उसकी चर्चा कर ली जाए आस्ता गूट मॉर्डिंग पहले डिटेल स्क्रीन सरा हैंगी आकुम्स ड्रग्स और फार्मसूटिकल्स आज से खुलेगा थर्सडे यानि की एक अगस्त को आई पयो बंद होगा और पैसा डाला एक डाला है इसका नेम रखा है क्योंकि जितने भी रिलिजिएशन उसमें एककम बहुत पार गोंडाता है तो इसलिए उन्होंने इसका यूस किया है इकम ड्रग्स और फार्मसूटिकल्स देखा जाय तो कंपनी लाजसे से टून पोड़िश ओगई थी बहुत बढ़िया केपबलीटीज है इनकी 78% of the revenue CDMO बिजनस से आता है और EBITDA के बात करें तो कापी अच्छा-कासा EBITDA यानि की more than 90% EBITDA CDMO से ही drive करते हैं और बाकी API बिजनस से आता है कंपनी को हमारी तरब से subscribe की rating दी जा रही है subscribe करने की राय रहेगी limited listing gain और long term perspective यानि दुनों ही नजर यह से करिए लेकिन बहुत बड़े listing gain की उम्मीदना करते हुए limited listing gain और long term perspective से subscribe करने की सला है देखा जाये तो जब कंपनी की यहाँ पर आप RHP देखेंगे तो उसमें losses आपको देखेंगे लेकिन वो losses के पीछे कारण है जो मैं बताना चाहूंगे क्योंकि वो ही major highlight है इस पूरे अगर हम IPO की बात करें कि कुछ pair value adjustments हुए ते जिसकी वज़े से company को वो losses दिखाने पड़े अगर वो losses हम हटा देते हैं तो company के अच्छी खासी profitability है उसी वज़े से 29 का PE multiple पे company अपने IPO को ला रही है at the higher end of the price band तो हमें लगता है company बहुत बढ़िया establishment के साथ उतरी है market में और अगर हम ये losses को adjust करें तो profitability है और इसी वज़े से राय रहेगी सब्सक्राइब करें limited listing gain और long term दोनों ही रज़रिये से लगाने की सलाव हमाई तरफ से साइप योग को है एकम drugs sorry सुपर से जो मैं गलत प्रनाउंस कर रहा था एकम drugs में limited listing gains और लंबी अवदी के लिहाद से निवेश किया जा सकता है आस्ता तैंक यू सो मच एक NTPC पे जेफरी आस्ता प्रेश Director कि ता São इवर का प्राब्डर, आस्ता प्रेश्य आस्ता एक एकम प्राप एकम आस्ता में ऑ्री बडिए कि झाल झाल